Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज का हमारा जो maths का क्वेश्चन है वह इस प्रकार से है। तीन अंकों का योग 136 है। यदि प्रथम व द्वितीय अंकों का अनुपात दो अनुपात तीन है तथा द्वितीय एवं तृतीय अंकों का अनुपात पाँच अनुपात तीन है तो द्वितीय अंक का मान क्या होगा, ये हमको फाइंड करना है, ज्ञात करना है। ओके, क्वेश्चन के लिए जो ऑप्शन है वह इस प्रकार से है। ऑप्शन ए छत्तीस, ऑप्शन बी चालीस, ऑप्शन सी साठ और ऑप्शन डी छियासी। तो चलिए इस प्रकार के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाता है उसको सीखते हैं और समझते हैं। तो सर्वप्रथम हम क्या करेंगे, क्वेश्चन में जो भी चीज़ें दी हुई है उसको हम लोग नोट डाउन कर लेंगे, इसलिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ दिया है। ओके, तो क्वेश्चन में सबसे पहली चीज़ जो दी हुई है वो दी हुई है प्रथम व द्वितीय अंकों का अनुपात। ठीक है, तो इसको हम कैसे लिखेंगे, तो हम लिखेंगे प्रथम व द्वितीय अंकों का अनुपात बराबर कितना दिया हुआ क्वेश्चन में, तो ये दिया हुआ है दो अनुपात तीन। ओके, वहीं क्वेश्चन में अगली चीज़ क्या दी हुई है इसकी बात करें तो क्वेश्चन में अगली चीज़ दी हुई है द्वितीय एवं तृतीय अंकों का अनुपात। तो इसको हम लिखेंगे द्वितीय व तृतीय अंकों का अनुपात, ओके, बराबर कितना दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो ये दिया हुआ है पाँच अनुपात तीन। ठीक है, वहीं क्वेश्चन में हमको क्या फाइंड करना है इसकी बात करें तो हमें क्वेश्चन में फाइंड करना है द्वितीय अंक का मान। तो इसको हम लिख सकते हैं द्वितीय अंक का मान बराबर क्वेश्चन मार्क। क्लियर है इतना? ओके, अब आगे हम लोग क्वेश्चन में क्या करेंगे, ये जो अनुपात दिए हुए हैं, ठीक है, दो अनुपात तीन, इसको हम कह सकते हैं प्रथम अनुपात, और पाँच अनुपात तीन को हम कह सकते हैं द्वितीय अनुपात। इनका हम लोग आपस में गुना करेंगे। ठीक है, तो चलिए गुना कर देते हैं। उसके लिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ प्रथम अनुपात गुना द्वितीय अनुपात। ओके, तो प्रथम अनुपात कितना दिया हुआ है, तो प्रथम अनुपात दिया हुआ है दो अनुपात तीन। ठीक है, अब यहाँ पे एक चीज़ समझने वाली है, यहाँ पे जो द्वितीय अंक है, ठीक है, वो प्रथम अनुपात में तीन दिया हुआ है, वैसे ही जो दूसरे अनुपात में कितना दिया हुआ है द्वितीय अंक के स्थान पर, तो ये दिया हुआ है पाँच। तो उसको हम लोग जस्ट प्रथम अनुपात के जो तीन दिया हुआ है उस अंक के नीचे लिखेंगे। ठीक है, अनुपात कितना है ये, तो ये है तीन। क्लियर है, समझ में आया मैंने क्या कहा? हमने कहा कि प्रथम अनुपात गुना द्वितीय अनुपात करना है। प्रथम अनुपात दिया हुआ है दो अनुपात तीन, ठीक है, और द्वितीय अनुपात दिया हुआ है पाँच अनुपात तीन। तो इसमें जो द्वितीय अंक है उसका मान दो बार दिया हुआ है, एक दिया हुआ है तीन और दूसरा दिया हुआ है पाँच, इसलिए मैंने पाँच को तीन के नीचे लिख दिया। ठीक है, अब आगे इसको गुना करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, तो तीन के आगे में एक तीन और लगा देंगे, ठीक है। वैसे ही ये जो पाँच है नीचे में, इसके आगे हम लोग एक पाँच और लगा देंगे, ठीक है। समझ आया? तो ये हो जाता है दो अनुपात तीन अनुपात तीन, ठीक है। उसके नीचे में पाँच अनुपात पाँच अनुपात तीन। अब इनका आपस में क्या होगा, तो इनका आपस में हम लोग गुना करेंगे। तो चलिए गुना कर देते हैं। तो तीन तिया नौ हो जाएगा, ये अनुपात का चिन्ह यहाँ पे लग जाएगा, ठीक है। तीन पंचे कितना हो जाएगा, ये पंद्रह हो जाएगा। क्लियर? अनुपात का चिन्ह लगा देते हैं। वैसे ही दो पंचे दस हो जाएगा। क्लियर है? ओके। अब आगे हम लोग क्या करेंगे, तो मानेंगे, क्या मानेंगे, इसको मान लेंगे पहली संख्या, इसको मान लेंगे दूसरी संख्या और इसको मान लेंगे तीसरी संख्या, ठीक है। ओके, तो इसलिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, माना कि प्रथम संख्या दस एक्स, द्वितीय संख्या पंद्रह एक्स व तृतीय संख्या नौ एक्स है, ये हम लोग मान लेते हैं। क्लियर है? हमने माना प्रथम संख्या दस एक्स, द्वितीय संख्या पंद्रह एक्स और तृतीय संख्या जो है वो नाइन एक्स है। क्लियर है इतना? ओके, मैं यहाँ पर और शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूँ, ठीक है, जिससे कि आप लोग को और क्लियर समझ में आए। तो प्रथम संख्या बराबर हमने कहा दस एक्स, ओके, वहीं द्वितीय संख्या बराबर हमने कहा कितना, पंद्रह एक्स, ओके, वहीं तृतीय संख्या बराबर हमने कहा कितना, तो नाइन एक्स, ठीक है, इतना ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए अब आगे चलते हैं। अब आगे हम लोग यहाँ पर लिखेंगे तब प्रश्नानुसार। तो प्रश्न में क्या कहा गया है, तो प्रश्न में कहा गया है तीनों संख्याओं का जो योग का मान है वह कितना है, एक सौ छत्तीस है। तो हमने प्रथम, द्वितीय और तृतीय संख्या मान ली है, इसलिए यहाँ पर हम लोग लिखेंगे प्रथम संख्या प्लस द्वितीय संख्या प्लस तृतीय संख्या। एक तरीके से मैं यहाँ पे सूत्र बना रहा हूँ, ठीक है, बराबर इनका जो योग का मान हो कितना है, तो एक सौ छत्तीस है। ओके, अब आगे हम लोग क्या करेंगे, तो इस सूत्र में मान रख देंगे। तो प्रथम संख्या हमने माना है दस एक्स है, प्लस हो जाएगा द्वितीय संख्या जो कि हमने माना है पंद्रह एक्स है, ये प्लस हो जाएगा तृतीय संख्या जो कि हमने माना है नाइन एक्स है। क्लियर है, बराबर एक सौ छत्तीस। ठीक है, अब क्या करेंगे, दस एक्स, पंद्रह एक्स और नाइन एक्स का हम लोग आपस में योग करेंगे। तो जब इनका योग करेंगे तो मान कितना आएगा, आ जाएगा चौंतीस एक्स बराबर में इधर है एक सौ छत्तीस। ओके, अब आगे क्या करेंगे, ये जो थर्टी फोर है, चौंतीस है, इसका हम लोग पक्षांतर करेंगे हमारे राइट हैंड साइड पे, यानी कि एक सौ छत्तीस के साइड पे। तो जब इसका पक्षांतर होगा तो चौंतीस जो है एक्स के साथ गुने में है, पक्षांतर करने पर ये बटे में चला जाएगा। तो चलिए पक्षांतर कर देते हैं।
तो पक्षांतर करने पर एक्स बराबर में हो जाएगा एक सौ छत्तीस बटे में थर्टी फोर या चौंतीस, ठीक है। अब एक सौ छत्तीस को थर्टी फोर से डिवाइड करेंगे तो एक सौ छत्तीस को थर्टी फोर से जब डिवाइड करेंगे तो कितनी बार में जाएगा, तो चौंतीस एकम चौंतीस और चौंतीस चौक एक सौ छत्तीस। इस तरीके से एक्स बराबर जो मान आ रहा है वो कितना आ रहा है, वो आ रहा है चार, ठीक है। एक्स का मान कितना आया, तो चार आया। अब आगे हम लोग क्या करेंगे, इस एक्स के मान को प्रथम संख्या, द्वितीय संख्या और तृतीय संख्या के साथ रखकर या इनके साथ जो एक्स लगा हुआ है उसमें रखकर प्रथम, द्वितीय और तृतीय संख्या का मान ज्ञात कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले प्रथम संख्या का मान निकालूंगा। तो प्रथम संख्या जो कि हमने माना था कितना है, दस एक्स है, बराबर एक्स का मान रखने पर क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा दस गुने में चार और दस चौक चालीस। तो ये आ गया प्रथम संख्या का मान कितना, चालीस आ गया, ठीक है। वैसे ही द्वितीय संख्या को हमने माना था पंद्रह एक्स, तो पंद्रह एक्स में एक्स का मान रखने पर ये हो जाएगा पंद्रह गुने में चार बराबर पंद्रह चौक साठ, ठीक है। द्वितीय संख्या का मान कितना आ रहा है, तो ये आ रहा है साठ। वैसे ही तृतीय संख्या हमने माना था नाइन एक्स बराबर में एक्स का मान रखने पर हो जाएगा नौ गुने में चार और नौ चौक छत्तीस। इस तरीके से हमारे पास प्रथम संख्या, द्वितीय संख्या और तृतीय संख्या का मान जो है वो निकल कर आ गया है, ठीक है। अब क्वेश्चन में चूंकि द्वितीय संख्या का मान क्या होगा या द्वितीय अंक का मान क्या होगा ये पूछा गया है, इसलिए हमारे इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सिक्सटी, ठीक है, जो कि द्वितीय संख्या का मान है। कितना है, सिक्सटी है, साठ है, ओके। अब चलिए बारी आती है ऑप्शंस की तरफ चलने की। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं और देखते हैं कौन से वाले ऑप्शन में साठ दिया हुआ है, ओके। ओके, तो जब हम लोग ऑप्शंस की तरफ आते हैं तो हम देखते हैं हमारे ऑप्शन नंबर सी में साठ दिया हुआ है, यानी कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी साठ, ठीक है। तीन अंकों का योग एक सौ छत्तीस है, यदि प्रथम व द्वितीय संख्या या अंकों का अनुपात दो अनुपात तीन है तथा द्वितीय एवं तृतीय अंकों का अनुपात पाँच अनुपात तीन है तो द्वितीय अंक का मान क्या होगा, तो ये होगा सिक्सटी साठ। क्लियर है। आशा करता हूँ आप लोगों को इस प्रकार का क्वेश्चन कैसे सॉल्व किया जाता है, कैसे बनाया जाता है, वो बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा तथा यह वीडियो जो है आप लोगों के लिए यूज़फुल और हेल्पफुल दोनों साबित होगा। इसी प्रकार की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को लेकर, टॉपिक को लेकर मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much.